बिश्मिल्याइ वार रखेलेकिंग में साला प्रोबाई प्राकातूर। क्लास 9 वाले में आज उपर अलाज्ट्मिक है, भुक का और इस चैक्टर का भी यूनिट नॉम्बर 9 को स्टेटिकर रहे हैं। यूनिट नॉम्बर 9 में आज उपर अलाज्ट्मिक चल रहा है। पार्ट रहे गया था मायोकार्डियो इंफ्रेक्शनS जिसको आज हम visstar दो आने हें तो मायोकार्डियो इंफ्रेक्शनS commonly known as किया कहते हैं हम heart attack की जाएं मायोकार्डियो इंफ्रेक्शन्स को आम जज़ चुर्ब लोग heart en placebo heart attack से Milokardiis दूसरे word का नाम है Infraction एक word का नाम है इससा है Myopedia Myopedia का मतलब है Heart Muscles और Infliction का मतलब होता है Tissue Death Tissue Death इसका मतलब یہ हुआ कि Heart Keard Muscles की Death होना Heart Keard Tissues की Death होना यह collective ली मतलब होगए कि इसका Myopardial Infraction का जो कि Myopardial से Myopardium जिसका मतलब Heart Muscles है और Infraction का मतलब Tissue Death Heart के Tissue की Death को हम क्या कहते हैं Myopardial Infraction कहते हैं अब यह Myopardial Infraction क्यों होती है इसकी काजिस क्याने है क्या वचुभाद है जिनकी बन्याद पर यह हो जाती है हम ने लिखा दो यहां पर काजिस लिखी है एक एस Certain Interruption of Blood Supply to Heart Muscles अगर Heart Muscles को अचानक Blood Supply रुख जाए ना पहुँच पाए तो जब उनको Blood नहीं पहुँचेगा इस मतलब यह हुआ कि उनको Nutation नहीं पहुँचे तो वो Muscles रवाइब नहीं कर सकेंगे देफ होना शुरू हो जाएगी उनके दूसरा Blood Clod इस कारोनरी Arteries कारोनरी Arteries कारोनरी वेंज भी हमारे Heart के अंदर प्रेजट हैं उनके अंदर भी एक लॉट फसकते हैं तो कारोनरी Arteries या वेंज के अंदर अगर Blood Clod जब जाए तफस जाते हैं तो Blood Supply Next Part को रुख जाती है जब Blood Supply रुख जाएगी Automatically Myopalty Infection जाए उस परसन को हो जाएगा यूँ उसको Heart Attire का आर्जा जाएगो शुरू हो जाएगा तो दो काजित है Certain Interaction of Blood Supply to Heart Muscles फिर लिखा हमने Blood Clod in Coronary Arteries Coronary Arteries Heart के जो Arteries हैं उनको हम जाएगे नहीं हुई तो फिर बिटा हम इसकी काजित हैं जाएगे इसके Symptoms क्या हैं अलामाद के हैं किसी बिमारी के लिए जाएगों किसी डॉक्टर के पास आते हैं तो हमेशा पहले क्या करता है हाँ जी आपको पास कौन कौन से बॉक्त के लिए चेप क्या क्या चीज़ा करते हैं और ₩ से जाएगे है पुछ अलमाद की पुछता है और अलमाद के होतावे की दवाई जायोँ हो आपको से जिस्ट करता है तो अलमाद में पहली अलमाद आप है स्वियर चेस्ट पेम sensation of tightness, तनाव हो जाना pressure पढ़ना body के उपर, heart, water, chest के उपर chest के उपर tightness तनाव केदा होगा chest के उपर pressure सा पढ़ेगा ऐसे लगए देखे इस गुटन सी हो रही हो और फिर pain retreat तरता है, फैल ता है किसमें? left arm में फैल सकता है जा सकता है lower charge, नीचे वले जबड़े में भी जा सकता है neck के अंदर भी जा सकता है right arm के अंदर भी जा सकता है back push पर भी जा सकता है तो ये कुछ parts हैं जिनके अंदर pain जो है वो रिडियेट करता है तो pain फैलना शुब होगा पहले किस के अंदर आएगा left arm के अंदर आएगा ये सब्डिये आजकर आसओर कर भी ये मसला हो सकता है कि बादी चीज़ का रही तो भी दर्द होना शुब हो सकता है बाद वाद आप ऐसे परशान हो जाता है कि डर्द लेफ्ड आप मसला नहीं हो गया तो मुझे भी हड़ अटाइक का मस्क्र तो नहीं हो रहा कोछ बैमारी तो ये लग रही सच्टी के पज़ सी बादव तक हो जाएथ अगर आफ़ गौसम दो प्रशान नहीं हो जाना वह रहा नहीं तो लेफ्ट आर्ट के अंदर पेंदर रिडियेट करना लोवर जाथ ये नीचे वले जबड़तों हैं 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 ये नीचे वले जबड़तों को अपर erson की death हो paix. दिल काम करना छोड़ देगा तो लावाहा लाप उसका हो जाए। यह बिमारी है फिर हम क्या करते हैं मिटा उसका इलाज करते हैं तो सबसे पहले हमने उस परसन को क्या देनी है वही ऑक्सीजन सप्लाई देनी चाहिए उसके बाद क्या खून को पतला करने वाली टैबरेट है एस्प्रीन आप सब्सक्राइब जो उसका दोड़नी परसन को देसकते हैं फिर एक टैबरेट है जबान की नीच रिखती जाती है इस टैबरेट का नाम है ग्लाइस्टाइल ट्राइड़रेट इसका जबान की नीच रखना तक फॉ एका फोली तौर पर यहां आपके ब्लट को पतला करें ताकि ब्लट सप्लाइज आगे मूँई करना जब चुरू करते हैं तो पर यह आपका ट्रेटमेंट है कि यह आप ऑक्सिजन सप्लाइज दे सकते हैं एस्प्रीइड प्रीइन कि डे टे सकते हैं या सब्लीन होरे पाट्रेट है इस दोड़ा की चुछ सब्लीन हर्य को वर्ध यूज़ किया है गलाइसराई अद्राइ प्रइनाइड एक ट्राइड एक क्डेट है फोई तया पर आकंते कि लाएक्ट ने देखें तो यह सोु जए तो देते हैं किस तरह से जो है लॉघ टर्म ट्रीड्मिनिट में आपस नाया आजी बेटे एंट्योप्लास्टी कहते हैं क्या की इसको एंट्योप्लास्टी एंट्योप्लास्टी को मतलब है मेकेनिकल वाइडिनी Leahy与 और इस Catholic indifferent अенно एपसिते हैं कि अगर ऑच्ञ बंग हो गई है उसके अंदर वजा से पांड हो गई इनने अधरेसिकलिरोसिज न हो गई है या अधरेस लिरोस हो गई है। या उनके अंदर को ब्लड क्लाउट में सबसा हुआ है। आपने मेकैनिकल वाइडन रूफ चौड़ा कर दें। इसको क्या करते हैं एंग्यू प्लास्टिक। तो उसके लिए चौड़ा करने लिए चीजें हम लगाते हैं क्या क्या कैके उसको हम स्टंड लगाना करेंपगर उसको ख़ला करें जाए जो आपकी ठीक नहीं काम कर लेए यह सुकड भी है किसी ब utilizz से उसकोivan करें जो आइवाए पास सर्डरी बाइपास नाम से जाहिर है बाइपास अड़ियर याँ आपटेंगी अपके ग्राफ करदेने क्या करना है ग्राफ करदेने बाडी की किसी हिसे से आर्टरी को लेना है और और जावी आर्टरी हर्ट के अंदर जो है उसकी जगह पर उसको लगा देना यह कि जो शुकड़ा हो इसा होगा वो आपने समय निका लेना है और बाड़ी से जो आपने आर्टरी ही है वो आपने लगा देगी तो इसको हमने क्या कहा है इसको हम कहते हने लगा देगे हैं किस का लड़ी प्लुड़ारीह की बाड़ी की बाड़ी की पेवनदगारीह की बाड़ीके जिसम की किसी इससे से भिया jedी प्रेश स्यातर्टिय निकाल थे बहुत तो आर्टरेश के अंदर प्रेम्ट काल हुए विर्थ आपता है तक्री प्लोज में थे विक्श म् में कहिसे दी हैं 1 अयर। इसका MAKका में तो seems IS during laat from about 15 alcoholic 188 अरिश Krयाम यृश्यदाइस का नाम विल जान करें वासो झान का एक्टिली तॉर्ट वर्ट ये कहा है वर्णिंग साइन है हाइड अगर चैस्ट पियन होने शुड़ हो जाते हैं और बार बार रहता है इसको मलब है आपको त्यार हो जाने जाए आपका वाड़का प्रॉब्लम होने वाले है आप उसके लिए एहक्तियारती तदावीर पहले चैसे शुरू कर दें यानि कि लोगा अगर फैर्स लेते हैं लिप्ट लेते हैं इस तरह बिजा लेते हैं जो ब्रेंड वेसप्स को तंग कर सकती हैं तो आप उनको अभी से छोड़ दें तो यह वार्णिक साइश की हमने इसको नाम दिया है पें इन हाइड हाड के अंदर होना लेफट आर्म के अंदर पें होना शूलर के अंदर पें होना तो ही हमारे पास अगर जिए अलामार आना शूरू हो जाये तो सभाप्स लेख अनट अचाया फान के हैं शे systemic motherट आहिंचा और भशान होगी से बुभना से नाम भाबर हम पतलिक मुब्शुक गहा हैं और एक चुथाई तमाम मायबाड़ी इंट्रक्ष्ण में एक चुथाई हिसा जो हैं वो साइलेट हैं साइलेट से मतलब यह हुआ कि यह मसला होका वगर सिंटम अभी जायर नहीं होगे अलामात सामने नहीं आईए अलामात ना आने की वज़े से बिटा हम इसको क्या कहते हैं साइलेट हाट अटाइक है क्या कहते हैं इसको साइलेट हाट अटाइक है यह पहले अलामात नहीं होगी अचाना का अटाइक हो जाएगा इसकी वजह से इसको उनक्ति जाहें, साइलेट हाड अटक कहते हैं, चुकि इसकी सिंटम नहीं आती है, फिर World Hard Day, दुनिया में हाड अटक मनाया जाता है, काब 28 सब्टमबर को, हर सार 28 सब्टमबर को हाड अटक मनाया जाता है, पेटे इस हाड अटक मनाने का काम किस तरह से करता है इसको मसाइब किस-किस विज़स आ सकते हैं इसका अबजेक्टिव मकसद इस दिन के मनाने का यह है लोगों को दिल बीमारियों के बारे में बताँ इना कि यह यह बीमारियां होसकती है और इसके बचाओके यह यह तरीके हैं, यह बाइडा इसका होता है, बारे जाता ही, पाकस्टान के अंदर इसके क्या К्या रिषोत है लिए ठीश होत dit हाइपरटेंशन जो है, most common disruptor है, cardiovascular problem, cardiovascular disorder का, यह problem का, common disruptor कौन सा है, हाइपरटेंशन है, और इनों शुदाय है, over 12 million, over 12 million हाइपरटेंशन पेशेट है पाकिस्तान के अंदर, 12 million हाइपरटेंशन के पेशेट है पाकिस्तान के अंदर, और उन में 12 million में 85% पेशेट जो हैं, रूरल एरिया में मौझूद है हाइपरटेंशन के, और सबसे बड़ी मज़े की बात ही है, वो unaware है इससे, उनको बता ही हाइपरटेंशन होती ही क्या है, हाइपरटेंशन में मौ आम जवाने लोग के देंशन का बढ़ जानों में कहा सकते हैं, तो ब्लेट प्रेशर जाएपरटेंशन में ज्यादा होता हाइपरटेंशन में, तो 85% पेशेट रूरल एरिया में लाकिके जो लोग है, वो इससे आनों में है, और 10% पेशेट जो है, वो डाइडिज, डाइ ब्लेट ब्लेट जिए हो क्या है? ब्लेट जै है, यकि मोटा है, हल्दी है, वह जयादा, तो ब्लेट लोग को पेमारी जादा होती है, ये एक एगामन चीज़ है, तो हार्ण प्रॉबल्लम इया ही, ऐस ज्यादा हो सकते हैं, तो उन लोगों को आपनी सियद का खिया लगन जो भी करने चाहिए ताके ब्लड फ्लो जी ज्यादा रहे एक्सराइज से बाड़ी का टंपरिचर बढ़ता है तो जो लिपिड्स है वो मेंट हो जाते हैं इसलिए इसलिए पौबैसिटी से जो है पुटापी से जो हो बचना है तो आज कमारा आधा इसलिए पाइलिए वारे अधान था जो बता हुआ असलामा एक्सराइट अधान पूर्ण वारा का